नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ रोहित और आप देख रहे हैं NMF news. लोकसभा चुनाव 2024 में ठीक ठाक प्रदर्शन करने के बाद और निन्यानवे सीट लाकर राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष तो बन गए हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि राहुल गांधी अभी भी थोड़ा राजनीति में कच्चे हैं। इसीलिए तो वो ऐसे बयान दे जा रहे हैं जिससे उनकी ही पार्टी की बदनामी हो रही है और उनके ही पूर्वजों पर सवाल खड़े हो रहे हैं। अब राहुल गांधी ने एक ऐसा बयान दिया है पिछड़ों दलितों के इतिहास को लेकर जिस पर बवाल मचा है और Nehru, Indira, Rajeev सबके कार्यकाल पर सवाल खड़ा हो गया है। अब आप सोच रहे होंगे कि राहुल ऐसा क्या बोल गए, तो सबसे पहले राहुल गांधी का बयान सुनाते हैं और फिर बताते हैं कि कैसे उन्होंने अपने पूर्वजों को ही बदनाम कर दिया।
उसके बारे में कुछ कहा भी नहीं जाता है। उन्होंने क्या किया, कैसे किया, क्या उनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन हुआ, क्या उनको सहना पड़ा, वो तो है ही नहीं। मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूं, पता नहीं शायद आपने स्कूलों में पढ़ा हो, मैंने स्कूल में ना दलितों की हिस्ट्री नहीं पढ़ी, ना दलितों की हिस्ट्री पढ़ी, ना पिछड़ों की हिस्ट्री पढ़ी।
तो राहुल गांधी ने कहा, आज़ादी के बाद जब मैं आ, अपने स्कूलिंग टाइम में था तब उस दौरान मैंने कभी भी इतिहास में दलितों का इतिहास नहीं पढ़ा, पिछड़ों का इतिहास नहीं पढ़ा। अब राहुल ने जब ये बयान दिया तो उसके बाद सवाल खड़े होने लगे कि आपके ही तो नाना और दादी की सरकार थी, तो उन्होंने इतिहास में दलितों का जिक्र क्यों नहीं करवाया। Nehru का तो पूरा एक पाठ हुआ हो, हो जाया करता था स्कूल टाइम में, Indira गांधी का पूरा एक चैप्टर हुआ करता था, तो फिर दलितों के बारे में क्यों नहीं बताया गया? अब लोग सवाल पूछ रहे हैं, तमाम ट्वीट आ रहे हैं। ट्वीट आपको दिखा देते हैं कि किस तरीके से दिलीप मंडल लिख रहे हैं, राहुल गांधी भारतीय इतिहास से इतने अबोध और अनजान क्यों रह गए और क्यों कांग्रेस ने शुरुआती 30 साल में लगभग सभी शिक्षा मंत्री मुसलमान बनाए। अपूर्व सिंह लिखते हैं, राहुल गांधी का फिर बड़ा सेल्फ गोल, कहा मैंने स्कूल में दलितों का इतिहास नहीं पढ़ा। तो राहुल गांधी जी जब आप स्कूल में थे तब आपके परनाना Nehru जी, दादी Indira, फिर पिता Rajeev की सरकार थी, उन्होंने क्यों नहीं बताया दलितों का इतिहास। तो ये अब तमाम ट्वीट किए जा रहे हैं और पूछा जा रहा है कि आपके ही पूर्वज जब सरकार में थे तो उन्होंने दलितों का इतिहास क्यों नहीं बताया। इसके अलावा दिलीप मंडल ने तो ये तक कह दिया कि पहले 30 साल तक लगातार शिक्षा मंत्री मुसलमान क्यों बनाए गए, और दिलीप मंडल ने सवाल खड़े कर दिए कि शिक्षा मंत्री अगर मुसलमान बनाए गए तो फिर इस वजह से शायद दलितों का इतिहास सामने निकल कर नहीं आया। दिलीप मंडल और विस्तार से कहते हैं, विस्तार से पूरी बात मैं बताता हूं।
Rahul Gandhi आज कोल्हापुर में कह रहे थे कि उन्होंने स्कूल और बीए तक की पढ़ाई भारत में की, पर उन्होंने जातिवाद और दलितों तक और पिछड़ों के बारे में कुछ नहीं पढ़ा। उनको पता नहीं चला कि इन लोगों का क्या योगदान। ये इसलिए हुआ कि आप सेंट कोलंबस स्कूल में एडमिशन हुआ आपका, फिर आप गए दून स्कूल, फिर सेंट स्टीफन्स। उससे पहले तक भारत में सिलेबस बनवाने वाले सारे शिक्षा मंत्री कांग्रेसी थे। केंद्र में उस समय तक सबसे ज्यादा समय शिक्षा मंत्री रहे मौलाना आजाद, मोहम्मद करीम छागला, हुमायूं कबीर, नूरुल हसन और फखरुद्दीन अली अहमद। ये कहना मुश्किल है कि कांग्रेस ने कभी किसी दलित पिछड़े को शिक्षा मंत्री क्यों नहीं बनाया। ये पद आमतौर पर मुसलमानों को दिया गया। इसीलिए राहुल, आपने इतिहास में तुगलक, अकबर और शाहजहां को पढ़ा और बाबा साहब, महात्मा फूले और शाहू जी महाराज के बारे में नहीं पढ़ा। आप हुमायूं के बारे में जानते हैं, पर उसे हराकर दिल्ली पर राज करने वाले विक्रमादित्य हेमू के बारे में नहीं जानते, क्योंकि आप पिछड़ी जाति के थे। सिलेबस में कम ही बताए गए ये सब, क्योंकि आपके पूर्वजों के राज में बनाया गया मुस्लिमों को शिक्षा मंत्री। भारतीय शिक्षा व्यवस्था लंबे वक्त तक तुष्टिकरण का औजार थी, रही सही कसर वामपंथियों ने पूरी कर दी। जबरन से सेकुलरवाद में दलितों पिछड़ों की कोई जगह नहीं थी। उससे भी बुरी बात यह कि उसमें भारत के गौरव की कोई जगह नहीं थी। और राहुल गांधी, आप इसीलिए अबोध और अनजान रह गए, उनकी गलती नहीं है, लेकिन आपके पूर्वजों ने गलतियां की और लगातार मुस्लिमों को शिक्षा मंत्री बनाया और उन्होंने मुगलों का महिमा मंडन किया। इसीलिए विक्रमादित्य हेमू के बारे में आपको नहीं पता है और आपको आ, और ऐसे तमाम जो वीर थे भारत के उनके बारे में नहीं पता, लेकिन मुगलों के बारे में आपको लंबा लंबा इतिहास पढ़ाया गया। तो राहुल गांधी ने यह बयान देकर मोदी सरकार को घेरने की तो कोशिश की कि इतिहास में दलितों और पिछड़ों का जिक्र नहीं है, लेकिन जब वो बयान दे रहे थे कि मेरी स्कूलिंग हो रही थी और उस वक्त मैंने इनका इतिहास नहीं पढ़ा, तो सवाल उठने लगा कि आपके स्कूलिंग के टाइम पर तो आपके ही पूर्वज सत्ता में थे और आज़ादी के बाद Nehru, Indira और Rajeev ने कभी क्यों नहीं सोचा कि दलितों का भी इतिहास पढ़ाया जाना चाहिए, क्यों उन्होंने मुसलमानों को आगे रखा। तो जिस तरीके से राहुल गांधी के एक बयान से कांग्रेस बदनाम हुई है और पूर्वजों पर ही सवाल उठने लगे हैं, उस पर आपकी राय क्या है कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे साथ।